आज हम लोग बनाएँगे बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी एक snacks recipe, cheesy veg bread roll. तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको। bread roll को बनाने के लिए हम ले रहे हैं एक लार्ज साइज चॉप्ड प्याज, एक स्मॉल साइज चॉप्ड कैप्सिकम, थोड़ा सा धनिया पत्ता चॉप्ड और देंगे एक ग्रीन चिली चॉप्ड। अभी हम 100 ग्राम्स मोज़रेला चीज़ को ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, पिज़्ज़ा चीज़, प्रोसेस चीज़। देंगे salt to taste, one tablespoon red chilli sauce और नहीं तो टोमेटो सॉस और one four teaspoon black pepper powder. हम अभी इसको एक स्पून से नहीं तो हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। इसमें आप चाहे तो थोड़ा सा पनीर ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो आप देख सकते हैं कि हम लोगों का मिक्सचर परफेक्टली तैयार है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे हम वाइट ब्रेड लिया है जिसका चारों साइड हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड से भी इसको बना सकते हैं, मल्टीग्रेन ब्रेड यूज़ ना करें। यहाँ पे एक प्लेट में हम थोड़ा सा पानी लिया है जिसमें हम ब्रेड को हल्का सा डिप करके ऐसे प्रेस करते हुए पानी को निकाल लेंगे। बहुत ही सावधानी से हल्के हाथों इसको करें, नहीं तो ब्रेड टूट सकते हैं। इसके अंदर हम डाल दिया है थोड़ा सा मिक्सचर और इसको दोनों साइड से सील करके हाथों से हल्का हल्का प्रेस करके हम प्लेन कर लेंगे। ब्रेड की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि ब्रेड कितना पानी सोक करेगा, इसीलिए ध्यान में रख के आप इसको पानी में डीप करें, ज़्यादा देर तक डीप ना करें, देन ब्रेड टूट सकते हैं। उसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स में रोल कर लेंगे। इससे क्या होगा, अगर ब्रेड में कोई भी गैप रह जाएगा तो वो फिल हो जाएगा। बट ब्रेड क्रम्स देना ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए हम लोगों का एक bread roll तैयार है। सेम प्रोसेस में हम दूसरा भी बना लेंगे। इस रेसिपी को आप snacks में बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएँगे और बच्चों को भी बहुत ही यम्मी लगेगा। ऑयल मीडियम गरम हो गया है तो अभी हम फ्लेम को लो में करके bread rolls को इसमें डाल देंगे और डेढ़ से दो मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम में होने देंगे। डेढ़ से दो मिनट बाद हम इसको पलट देंगे और दूसरे साइड को भी डेढ़ से दो मिनट के लिए लो फ्लेम में फ्राई करेंगे। इसको बनाने के टाइम में एक चीज़ ध्यान में रखना है कि जब आप इसको ऑयल में छोड़ेंगे, ऑयल मीडियम हीट होना चाहिए। बहुत ज़्यादा हीट होने से बाहर का पोर्शन पूरा ब्राउन हो जाएगा और आपको इसको लो फ्लेम में ही करना है, देन ये अंदर से अच्छे से पक जाएगा। अगर आप इसको मीडियम और हाई फ्लेम में करेंगे पहले से ही तो इसका अंदर का पोर्शन कच्चा रह जाएगा और बाहर का पोर्शन जल्दी से पक जाएगा। इसको पलट के मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए दोनों साइड से ही अच्छा सा एक कलर आ गया है। तो अभी हम फ्लेम को मीडियम में करके पलट पलट के 30 टू 45 सेकेंड्स के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। ये हो गया है तो अभी हम इसको ऑयल से निकाल लेंगे।
तो चलिए हम इसका प्लेटिंग भी कर लेते हैं। रेसिपी अच्छे लगने से प्लीज़ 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 एक लाइक ज़रूर कीजिए और जितना हो सके सबके साथ शेयर कीजिए। आप इस bread roll को फ्राई करने के बाद जल्दी जल्दी खा लीजिए। अगर आप इसको ज़्यादा देर तक रखेंगे तो ये खाने में क्रिस्पी नहीं लगेगा। टोमेटो केचप के साथ हम इसको सर्व कर लेंगे, देन ये खाने में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। तो मैं आप लोगों को एक bread roll तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है अंदर से और चीज़ भी पूरा मेल्ट हो गया है और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी होता है। तो अच्छे लगने से प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।